स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपका अपना चैनल में SA construction with rahul। और आज का टॉपिक में दोस्तों बात करेंगे कि Plinth Beam का Construction हो जाने के बाद कॉलम का Construction कब करना है। तो देखिए यहाँ पर जो है कंडीशन दो अप्लाई होता है। एक कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन यह है कि Plinth Beam का नीचे में अगर ब्रिक वर्क है, ब्रिक वर्क का काम हुआ है Plinth Beam का नीचे में, वैसे में आपको column casting किस तरीके से करना है, कॉलम काम जो है कब करना है Plinth Beam के बाद। और दूसरा यह है कि Plinth Beam के नीचे में आपका किसी भी तरह का ब्रिक वर्क नहीं है, जहां पर जो स्पेस है, जगह है, खाली जगह है, तो वैसे में दोस्तों आपको कॉलम जो है जो स्टार्ट कीजिएगा Construction Plinth Beam के बाद तो कब करना है। तो फर्स्ट कंडीशन का बात कर लेते हैं कि जहां पर जो है Plinth Beam के नीचे में ब्रिक वर्क है, मींस फाउंडेशन का काम करते हुए स्टेप बाय स्टेप आप करते हुए जो है ब्रिक वर्क का काम भी कर चुके हैं और उसके ऊपर से Plinth Beam का काम किए हैं, तो अब जो है column casting करवाना है। तो यहाँ पर आप अच्छी तरीके से समझिए, जिस दिन आपका Plinth Beam का Construction हुआ है, कास्टिंग हुआ है, तो 24 घंटा के बाद मीन्स एक घंटे के एक दिन के बाद जो है वहाँ पर कॉलम स्टार्टर का काम कर लीजिए। कॉलम स्टार्टर दे दीजिए उस दिन, मीन्स 24 घंटे के बाद एक दिन में, और दूसरा दिन मीन्स Plinth Beam का 2 दिन के बाद जो है आप column casting कर सकते हैं। मीन्स फर्स्ट दिन आप 24 घंटा के बाद कॉलम स्टार्टर दे दीजिए, कॉलम स्टार्टर दे दिए एक दिन, और दूसरा दिन जो है आपको column construction आप जो है कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दूसरा कंडीशन, जिसमें जो है Plinth Beam के नीचे में आपको किसी भी तरीके का ब्रिक वर्क नहीं है, जहां पर जो है स्पेस है, तो Plinth Beam का जब Construction करने से पहले जो आप सेंटरिंग दिए हैं, सेटरिंग दिए हैं, सेंटरिंग किए हैं, सेटरिंग के दौरान में नीचे में सपोर्ट दिए हैं Plinth Beam को Construction casting करते समय में, तो कास्टिंग हो जाने के बाद जो है आपको लगभग एग्जैक्टली आपको 7 दिन के बाद आप column casting के प्रोसेस जो है आप प्रोसीड कर सकते हैं। मीन्स 7 दिन तक आपको किसी भी तरीके से छूना भी नहीं, Plinth Beam को क्यूरिंग कीजिए और 7 दिन के बाद जब आप कॉलम दीजिएगा तो वैसे में जिस तरीके से 7 दिन के बाद कॉलम स्टार्टर दे दिए और उसके दूसरा दिन से आप column casting जो है सेंटरिंग करके आप कास्टिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो है एक बात आपको ध्यान देना है कि जो आपका Plinth Beam का नीचे का सेंटरिंग दिए हैं तो जो सपोर्ट है उसे हटाना नहीं है। मीन्स 7 दिन के बाद भी आप जो कास्टिंग कीजिएगा कॉलम का, मीन्स सेट वहाँ पर कॉलम स्टार्टर दीजिएगा 7 दिन के बाद, और दूसरा दिन से जो आप column casting का प्रोसेस मीन्स सेंटरिंग are करके आप कास्टिंग कीजिएगा तो 7 दिन के अंदर भीतर वो अपना सपोर्ट होना चाहिए। Plinth Beam का नीचे का जो अपना फॉर्मवर्क है सेटरिंग वो अपना होना चाहिए, और सेटरिंग तभी आप निकाल सकते हैं लगभग जो है सेटरिंग का काम हो चुका है। मीन्स लगभग जो है 14 दिन के बाद जो है आप Plinth Beam का नीचे का जो अपना सपोर्ट का सेटरिंग है, फॉर्मवर्क है, उसे हटा सकते हैं। और जो column casting जो है वो आप जो काम कर कब कर सकते हैं तो 7 दिन के बाद कॉलम स्टार्टर और दूसरा दिन जो है आप कॉलम का काम प्रोसीड कर सकते हैं। तो यही है दोस्तों, जहां पर जो है column casting के दौरान में और उससे पहले ही आपको ये चीज़ थोड़ा सा सोच कर विचार करके ही आपको कास्टिंग करना होता है। सो यही था दोस्तों, और मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का Construction रिलेटेड टॉपिक को लेकर। और तब तक के लिए इजाज़त दीजिए आपका दोस्त Rahul Mahato. तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।